जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। होली का त्योहार आपके लिए और आपके परिवार के लिए लाखों खुशियां लेकर आए, आपके जीवन के सारे दुख दर्द खत्म हो जाए, आपकी बेरंग सी जिंदगी के अंदर अनगिनत रंग भर जाए। होली का दिन एकमात्र ऐसा दिन होता है जहां पर रंगों से जीवन को रंगने की कोशिश की जाती है। एक दूसरे के चेहरे पर गुलाल लगाकर प्रेम को जताया जाता है। होली मनाकर हम ये बताते हैं कि जीवन में रंग बाकी हैं, अभी भी बहुत कुछ है जिनको हम संवार सकते हैं, निखार सकते हैं। होली से मौसम बदलना चालू होता है और ये एक इस चीज़ का सबसे बड़ा प्रमाण होता है कि अब प्रकृति हमें कुछ विशेष देने वाली है। अब तक जो रूखापन चल रहा था प्रकृति के अंदर, अब उसके अंदर कहीं ना कहीं तरलता आने वाली है। होली के दिन पानी से होली भी इसीलिए खेली जाती है कि जीवन में हमेशा तरलता बनी रहे। मन के अशुद्ध विचार जो कि चंद्रमा रूप में हमारे मन के अंदर हमें बहुत सारे डिसऑर्डर्स देते हैं, बहुत सारी मूड स्विंग्स देते हैं, बहुत सारे हमारे जीवन के अंदर इमोशनल सेटबैक्स देते हैं, वो होली पर पानी से रंग से हमारे जीवन से धुल जाए, चले जाए, हमारे जीवन की नकारात्मकता को अपने साथ ले जाए। परंतु एक बात ध्यान रखिएगा कि होली के दिन रंगों से प्यार करिए, लोगों से प्यार करिए, लेकिन अपने मन वचन या कर्म से किसी का बुरा बिल्कुल मत करिए। अपने होली खेलने के चक्कर में लोगों को जबरदस्ती होली से रंगना अच्छी बात नहीं होती। जानबूझकर दारू पीकर किसी का नुकसान करना कोई इंसानियत नहीं होती। इसलिए इन सब चीज़ों की आप पूरी तरह से आज्ञा का पालन करते हुए ध्यान रखकर होली खेलेंगे, इस चीज़ का मैं आपसे निवेदन करती हूँ। चलिए जी, मैं आपकी astrologer हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। लेकिन आज मैं आपको विशेष क्या बताने आई हूँ, होली तो सब खेलते हैं, होली के रंगों से हम रंग भी गए। हाँ, इस बार कोरोना है तो थोड़ा सा कम खेला जाएगा, पर खेला तो जाएगा जी। कुछ विशेष चीज़ें जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। होली खेलने के लिए हम सुबह सुबह नहाते नहीं हैं और अक्सर हम बस गंदे कपड़े पहनकर बैठ जाते हैं कि अरे पहले रंग लें अच्छी से, उसके बाद नहाएंगे धोएंगे। पर मैं ये मानती हूँ कि आप चाहे एक मग्गा पानी सिर्फ डालकर स्नान करें, पर ज़रूर करें और अपने घर के अंदर एक दीपक शुरू शुरू में सुबह ज़रूर प्रज्वलित कर दें। इससे आपके जीवन की सकारात्मकता बनी रहती है, ईश्वर का आपके ऊपर आशीर्वाद बना रहता है। तत्पश्चात सबसे पहले अपने ईश्वर को रंग लगाइए। कुछ लोग फूलों की होली खेलकर अपने ईश्वर के साथ होली खेलते हैं, आप वैसे भी खेल लीजिए।
उसके बाद आपके घर में अगर आपके बड़े बुजुर्ग माता पिता हैं तो उनके चरणों में रंग लगाइए। बच्चों को माथे पर रंग लगा के, गालों पे रंग लगा के होली खेलिए। पति पत्नी एक दूसरे को रंग ज़रूर लगाइए, एक दूसरे के रंग में रंग जाइए, बहुत ज़रूरी है, प्यार का अवसर है भाई, ये रंग मत छोड़िएगा, बहुत गहरा होता है। चलिए, ये सारी चीज़ें आपने कर ली। अब आपने रंग खेल लिया। रंग वैसे आजकल तो केमिकल हो गया है, पर जब ये रंगों का दौर चालू हुआ था, जब ये होली मनाने का त्यौहार चालू हुआ था, तब प्राकृतिक रंग आते थे। गुलाब की पत्तियों से, फूलों से रंग बनाए जाते थे, गुलाल बनाए जाते थे, जो कि पूरी तरीके से स्वच्छ, पवित्र और केमिकल फ्री होते थे। पर आजकल हर चीज़ के अंदर मिलावट चालू हो गई है, तो रंगों में भी कहीं ना कहीं केमिकल्स ज़रूर आते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि होली के दिन सकारात्मक ऊर्जाओं के साथ नकारात्मक ऊर्जाएं भी भ्रमण करती हैं, उनसे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए। होली के रंग में आपने अच्छे से रंग लिया, खेल लिया, सब कुछ कर लिया, उसके बाद आपने अपने घर की धुलाई कर दी, सब कर दिया। अब आप स्नान करने जा रहे हैं, तो आज के दिन आपको एक विशेष स्नान की विधि बताती हूँ, जिससे आपको सर्व सिद्धि मनोकामना के साथ साथ ताकि आपको हर तरह की सिद्धियां भी प्राप्त हो जाएं, आपके साथ हर तरह की नाना प्रकार की अच्छी चीज़ें भ्रमण करने लगे, आपके ग्रह भी अच्छे हो जाएं और आपके जीवन में परिवर्तन भी आने लगे। तो चलिए भाई, आपको मैं बता देती हूँ कि ऐसा आपको कैसे करना है। ये स्नान करने के लिए आप ये विधि सुबह भी करके रख सकते हैं, रंग खेलने से पहले भी, और ये कटोरी तैयार करके आप अपने बाथरूम में या जहां भी आप नहाने वाले हैं वहां पर रख सकते हैं। सात साल के बच्चे से लेकर और सौ साल के बूढ़ों तक ये कार्य कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। सात साल के बच्चों के नीचे ये प्रयोग मत करिएगा, क्योंकि उनको इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कैसे बनानी है आपको ये चीज़? हम होली के दिन बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, बहुत सारे उपटन भी बनाते हैं, आप भी बनाते होंगे। बेसन के अंदर सरसों का तेल मिलाकर, जौ का आटा मिलाकर हम एक उपटन तैयार करते हैं, जिससे हम अपने शरीर का रंग उतारते हैं और रंग उतर जाता है बहुत जल्दी। उससे मैल उतरता है शरीर का, और ऐसा कहते हैं कि उस मैल के साथ हमारे शरीर की नकारात्मक ऊर्जाएं भी निकलकर भाग जाती हैं। तो भाई आपको क्या करना है, आपको सुबह उपटन तो बनाना ही बनाना है, उसके साथ में आपको सात तुलसी पत्र लेने हैं, उनको अच्छी से उबाल लेना है। और एक ग्लास अगर आप पानी उबाल रहे हैं तो वो सिर्फ आपका इतना सा रह जाए पानी, तब तक उकालते रहिए उसे।
उसके बाद में उस पानी को छान लीजिए। उस पानी के अंदर आपको कपूर के साथ में सात लौंग जलाकर एक भस्म तैयार करनी है जो इस पानी में डाल देनी है। सात काली मिर्च आपको इतने से गाय के कंडे के साथ जलाकर उसकी भस्म तैयार करनी है और इस पानी में डाल देनी है। सात बूंद आपको सरसों का तेल डाल देना है और आपको थोड़ी सी पीली सरसों डाल देनी है। जब आप नहाएं तो आप पहले उपटन लगा लीजिए, शैम्पू, साबुन सब लगा लीजिए, लेकिन एक मग्गे के अंदर इस पानी को मिलाकर आप अपने ऊपर ज़रूर डालिए और ऐसे डालिए कि वो आपके सिर से लेकर आपके पैरों तक जाए। उसके बाद आप नॉर्मल पानी से स्नान कर लीजिए। ऐसा करने से यकीन मानिए ग्रहों की शांति तो होगी ही होगी, कुंडली में जो भी दोष हैं वो खत्म होंगे ही होंगे, परंतु आपको एक अलौकिक शक्ति का अपने साथ होना आभास होगा। एक ईश्वरीय शक्ति आप अपने साथ ज़रूर महसूस करेंगे। आशा करती हूँ कि हर कोई होली के दिन ये उपाय ज़रूर करेगा और इसके जो भी रिजल्ट्स आएंगे वो मुझे कमेंट्स में आप ज़रूर बताएंगे। आपके अंदर जब ये सकारात्मकता आ जाए आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर, परंतु होली की शुभकामनाओं के साथ निवेदन है कि होली अच्छे से खेलिएगा, सरलता से खेलिएगा और अपने साथ-साथ सबकी सेफ्टी का ध्यान रखकर खेलिएगा। किसी को भी परेशान करके, पीड़ा पहुंचाकर आप त्योहार को मनाने की कोशिश मत करिएगा। चलिए चलती हूँ, जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट astrologer के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।